हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Bihari Media न्यूज चैनल पर एक बार फिर से। आज की इस वीडियो में हम बिहार के Today Breakingnews 15 बड़ी खबरों के बारे में जानेंगे। तो हमेशा की तरह आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें और आप बिहार के किस जिले में रहते हैं साथ ही हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की बड़ी खबर, आठवीं तक के बच्चों को परीक्षा लिए बगैर प्रमोट कर सकती है सरकार, कोरोना महामारी के कारण बड़े फैसले की तैयारी। जी हां, बीते साल आई कोरोना महामारी की वजह से स्कूल बच्चों की पढ़ाई पूरी तरह से प्रभावित हुई है। लंबे दौर के बाद किसी तरह अब छठी क्लास से ऊपर के बच्चों के लिए स्कूल गाइडलाइन के तहत खोला गया है, लेकिन बच्चों की पढ़ाई नहीं होने के कारण उनकी वार्षिक परीक्षा कैसे ली जाए, इसे लेकर सरकार बड़ा फैसला कर सकती है। कोरोना संक्रमित को देखते हुए सरकार प्रारंभिक स्कूलों में पढ़ने वाले करीब डेढ़ करोड़ से ज्यादा बच्चों को बगैर परीक्षा के ही प्रमोट करने की तैयारी में है। बगैर एनुअल एग्जाम के छात्रों को प्रमोट करने के फैसले पर शिक्षा विभाग गंभीरतापूर्वक विचार कर रहा है। शिक्षा विभाग के प्रधान सचिव संजय कुमार और शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी भी इसे लेकर संकेत दे चुके हैं। बिहार में जेडीयू और एलजेपी के कई नेता कांग्रेस में हुए शामिल। मदन मोहन झा ने दिलाई पार्टी की सदस्यता। प्रदेश कांग्रेस मुख्यालय सदाकत आश्रम में रविवार को प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष डॉक्टर मदन मोहन झा की उपस्थिति में समस्तीपुर एवं दरभंगा के करीब 50 से अधिक नेताओं ने कांग्रेस पार्टी की सदस्यता ग्रहण की। अविनाश झा, अमित झा, अरविंद रजक, राणा अमित सिंह, विजय झा, गौरव झा, बॉबी कुमार, बोवाकांत झा एवं दूसरे अन्य दलों से आए नेताओं को डॉक्टर मदन मोहन झा ने कांग्रेस पार्टी की सदस्यता दिलाई। अगली बड़ी खबर, एलजेपी में फिर बड़ी बगावत, जेडीयू के साथ जा रहे हैं पांच दर्जन नेता, चिराग पर करेंगे धोखाधड़ी का मुकदमा। जी हां, लोक जनशक्ति पार्टी में बगावत व भगदड़ का दौर थमने का नाम नहीं ले रहा। बीते जनवरी में पार्टी के सत्ताईस नेताओं ने एक साथ इस्तीफा देकर राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन को अपना समर्थन दिया था। एलजेपी में एक बार फिर बड़ी बगावत तय हो गई है। पार्टी के लगभग पांच दर्जन नेता 18 फरवरी को एक साथ जनता दल यूनाइटेड में शामिल होंगे। बागी नेता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान के खिलाफ धोखाधड़ी का मुकदमा भी करेंगे। केशव सिंह ने बताया कि ये नेता 18 फरवरी को जेडीयू कार्यालय में आयोजित मिलन समारोह में जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष आरसीपी सिंह के समक्ष पार्टी की सदस्यता ग्रहण करेंगे। मिलन समारोह में ऊर्जा मंत्री ब्रजेश यादव, जल संसाधन मंत्री संजय झा, शिक्षा मंत्री विजय चौधरी, ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार, भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी, पूर्व मंत्री महेश्वर हजारी, विधान पार्षद नीरज कुमार तथा मुख्य प्रवक्ता संजय शील शामिल रहेंगे।
अगली बड़ी खबर, आज से सभी वाहनों में अनिवार्य हो जाएगा फास्टैग। जी हाँ, आज यानी 15 फरवरी से पूरे देश में फास्टैग अनिवार्य हो जाएगा, जिसके बाद फोर व्हीलर वाहनों में फास्टैग लगाना जरूरी हो जाएगा। 15 फरवरी से अगर किसी भी वाहन में फास्टैग नहीं लगा होगा तो वाहन चालक को दोगुना टोल टैक्स देना होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि फास्टैग एक स्टिकर की तरह होता है। फास्टैग को खरीदने के लिए आप अमेजन, फ्लिपकार्ट और पेटीएम जैसे ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म के अलावा तेईस authorise bank road transport office के पॉइंट ऑफ सेल से भी खरीदा जा सकता है। जानकारी के मुताबिक देश में तीस हजार पॉइंट ऑफ सेल पर फास्टैग उपलब्ध है, जहां से आप खरीद सकते हैं। इसके साथ ही आपको बता दें कि फास्टैग खरीदने के लिए ड्राइविंग लाइसेंस, वाहन के रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट की कॉपी की जरूरत पड़ेगी। इसके अलावा वाहन मालिक पैन कार्ड और आधार कार्ड की कॉपी भी दिखाकर फास्टैग मंगा सकते हैं। पंचायती राज को लेकर बड़े फैसले की तैयारी, अब सात हजार से कम आबादी वाले गांवों को पंचायत बनाएगी सरकार। जी हां, बिहार में पंचायती राज व्यवस्था को और सशक्त बनाने के लिए नीतीश सरकार बड़े पैसे की तैयारी में है। बिहार में अब ग्राम पंचायतों के पुनर्गठन को लेकर पंचायत राज एक्ट 2006 में संशोधन करने की तैयारी है। राज्य के अंदर अब सात हजार से कम आबादी वाले गांव भी पंचायत बन पाएंगे। पंचायती राज विभाग में इसके लिए प्रस्ताव तैयार कर लिया है। कैबिनेट की स्वीकृति के बाद संशोधन विधेयक बिहार विधानमंडल के आगामी बजट सत्र में पेश किया जाएगा। सदन में पास होने के बाद यह संशोधन एक्ट का हिस्सा बन जाएगा। नए नगर निकायों के गठन की प्रक्रिया में कई ग्राम पंचायतों का हिस्सा उसमें शामिल हो गया है। इसके बाद ऐसे प्रभावित ग्राम पंचायतों के पुनर्गठन की कवायद सरकार ने शुरू कर दी है। बिहार विद्युत अधिनियम में संशोधन, अब शिकायत मिलने के 24 घंटे में बदला जाएगा बिजली मीटर। जी हां, बिहार के बिजली उपभोक्ताओं का मीटर अब तय समय में बदला जाएगा। शहरी क्षेत्र में 24 घंटे तो ग्रामीण इलाके में बहत्तर घंटे के भीतर मीटर बदल दिया जाएगा। अभी यह व्यवस्था ट्रांसफार्मर के मामले में लागू है। मीटर बदलने के लिए सरकार ने विद्युत अधिनियम में संशोधन किया है। नए नियम के अनुसार बिजली मीटर बदलने के लिए विनियामक आयोग समय तय करेगी, लेकिन इसमें साफ कहा गया है कि यह समय शहरी क्षेत्र के लिए 24 घंटे से अधिक नहीं हो। इसी तरह नए नियम में यह प्रावधान किया गया है कि ग्रामीण इलाके लिए भी विनियामक आयोग समय तय करे, लेकिन ग्रामीण इलाकों के लिए भी विनियामक आयोग अधिकतम बहत्तर घंटे का तय समय दे। इसके साथ ही आपको बता दें कि मीटर तभी बदला जाएगा जब उपभोक्ता की ओर से इसकी विधिवत शिकायत हो। बड़ी खबर, प्राइवेट स्कूल के मनमानी के खिलाफ पटना की सड़कों पर उतरेंगे लोग। प्राइवेट स्कूल पर तमाम कसने के और साठ फीसदी फीस माफ करने की मांग रखी। जी हां, प्राइवेट स्कूलों की मनमानी के खिलाफ पटना में कल आक्रोश मार्च निकाला गया। शिक्षा के व्यवसायीकरण के खिलाफ जागो के तत्वावधान में छात्र अभिभावक संघर्ष समिति ने यह मार्च निकाला है। इस दौरान प्राइवेट स्कूलों के खिलाफ प्रदर्शन भी किया गया है और जमकर नारेबाजी भी की गई। प्रदर्शन कर रहे लोगों ने बताया कि सरकार पर शिक्षा माफिया पूरी तरह से हावी है। शिक्षा माफिया पर सरकार का कोई नियंत्रण नहीं है। यही कारण है कि प्राइवेट स्कूल की मनमानी आज भी जारी है। कोरोना काल में कई लोगों की नौकरियाँ चली गई है, इसके बावजूद अभिभावक से आज भी फीस ली जा रही है। कई महीनों से तो स्कूल भी बंद है, लेकिन ऑनलाइन क्लास के नाम पर पैसे की वसूली जारी है। आक्रोश मार्च के दौरान छात्र अभिभावक समिति के सदस्यों ने कोरोना काल के दौरान साठ फीसदी फीस माफ किए जाने और सभी प्राइवेट स्कूलों पर तमाम कसने की मांग सरकार से की है। इसके साथ ही मांग पूरी नहीं होने पर समिति के सदस्यों ने आंदोलन को तेज करने की धमकी दी है। बिहार में अब निबंधित श्रमिकों को आसानी से मिलेगा केंद्र व राज्य सरकार की योजनाओं का लाभ, सिंगल विंडो सिस्टम होगा लागू। जी हां, राज्य भर में निबंधित श्रमिकों को केंद्र व राज्य सरकार की ओर से मिलने वाली हर योजना का लाभ एक ही जगह मिले, इसको लेकर श्रम संसाधन विभाग के मंत्री ने समीक्षा बैठक कर सिंगल विंडो सिस्टम लागू करने का निर्देश दिया है, ताकि श्रमिक एक ही जगह आवेदन दे और उनके खाते में योजना की राशि मिल जाए। इसके लिए विभाग ने एक ऐप तैयार करने का निर्देश भी दिया है, जिसके माध्यम से श्रमिक अपनी कई परेशानियों का हल निकाल पाएंगे। सिंगल विंडो सिस्टम के तहत तैयार होने वाले ऐप में फाइल ट्रैकिंग की सुविधा होगी और इनके माध्यम से श्रमिक अपना आवेदन नंबर डालकर खुद यह पता लगा पाएंगे कि उनकी फाइल अभी किस टेबल पर लंबित है। फाइल ट्रैकिंग सिस्टम की विभाग खुद अपने स्तर से भी निगरानी करेगा। मुख्यालय स्तर पर अधिकारी कभी भी रैंडम किसी फाइल का स्टेटस देख पाएंगे। बड़ी खबर, अगले महीने मार्च तक है मौका, आधार कार्ड सीडिंग नहीं होने पर बंद हो जाएगा राशन। जी हां, राशन कार्ड को आधार कार्ड से जोड़ना जरूरी हो गया है। सरकार के द्वारा यह निर्देश जारी किया है कि अगर राशन कार्ड में आधार सीडिंग नहीं होगा तो अप्रैल माह से राशन से वंचित कर दिया जाएगा। किसी भी परिवार के राशन कार्ड में परिवार के सभी सदस्यों का आधार राशन कार्ड से जोड़ना अनिवार्य है। आपको बता दें कि सरकार ने पीडीएस दुकानदारों को अपने व्यापार केंद्रों पर पंद्रह एवं सोलह फरवरी व चौबीस एवं पच्चीस फरवरी को विशेष कैंप लगाकर राशन कार्डधारियों के राशन कार्ड में आधार सीडिंग करने का आदेश दिया गया है। बच्चों की आंख को लेकर अभिभावकों की फिक्र होगी खत्म, बिहार सरकार ने लिया अहम फैसला। जी हां, सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले विद्यार्थी की कमजोर आंखों की समस्या का समाधान अब खुद सरकार करेगी। स्कूली बच्चों की आंखें की जांच के लिए पूरे राज्य में विस्तृत अभियान चलेगा और जिन्हें दरकार होगी उन्हें चश्मे भी दिए जाएंगे। इसका फायदा केवल और केवल सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को ही मिलेगा। ऐसे में अभिभावकों के ऊपर बच्चों की आंखें कमजोर होने की चिंता नहीं रहेगी। छात्रों की आंख की फिक्र अब बिहार सरकार करेगी। बताया जाता है कि पहले दो लाख बच्चे को चश्मे दिए जाएंगे, उसके बाद लक्ष्य को बढ़ाया जाएगा। इसके लिए दिल्ली के एक गैर सरकारी संगठन से बिहार सरकार की वार्ता चल रही है।
पटना में जमीन मकान खरीदना होगा महंगा, 200 फीसदी तक बढ़ सकता है सर्किल रेट। पिछले पाँच वर्षों से पटना के शहरी क्षेत्रों की जमीन के सर्किल रेट में कोई बदलाव नहीं किया गया, जबकि कई मोहल्ले व मुख्य सड़कों वाले जमीन की कीमत में बेतहाशा बढ़ोतरी हुई है। निबंधन विभाग की ओर से ऐसी जमीन को चिन्हित कर शहरी क्षेत्र की जमीन के सर्किल रेट में 20 से 25 फीसदी तो शहर के सटे आसपास के क्षेत्रों में 30 से 100 फीसदी तक जमीन के सर्किल रेट में बढ़ोतरी की जा सकती है। जमीन के सर्किल रेट बढ़ाने का प्रस्ताव जिलों से मांगा गया है। पटना समेत अधिकांश जिलों में प्रस्ताव का मसौदा तैयार कर लिया गया है। मुख्यालय स्तर पर क्षेत्र के हिसाब से सर्किल रेट बढ़ाने पर विचार चल रहा है। आपको बता दें कि शहरी जमीन को तीन भागों में बांटा गया है। यह प्रधान मुख्य सड़क, मुख्य सड़क व शाखा सड़क श्रेणी है। प्रधान मुख्य सड़क पर 10 से 20 फीसदी, मुख्य सड़क पर 10 से 25 फीसदी एवं शाखा सड़क पर 20 से 40 फीसदी तक कीमत बढ़ सकती है। पटना के लोगों के लिए बड़ी खबर, आज से मीठापुर की बजाय नए बस पड़ाव से मिलेंगे दो जिलों के वाहन। बिहार की राजधानी पटना में मीठापुर बस पड़ाव से बस पकड़ने के दौरान होने वाली असुविधा की बातें अब यादों में दर्ज रह जाएगी। राज्य परिवहन विभाग की ओर से बैरिया के पास बनाए गए अंतर्राज्यीय बस टर्मिनल से बसों का आवागमन सोमवार से शुरू हो जाएगा। अत्याधुनिक तकनीक से लैस बैरिया स्थित अंतर्राज्यीय बस टर्मिनल से प्रथम चरण में सिर्फ जहानाबाद और गया के लिए बस खुलेंगे। मंगलवार से ये बस मीठापुर बस पड़ाव पर नहीं आएंगी। बड़ी खबर, बीपीएससी ने जारी की मेंस परीक्षा की तिथि 27 एवं 28 फरवरी को होगी खनिज विकास पदाधिकारी की परीक्षा। बिहार लोक सेवा आयोग ने खनिज विकास पदाधिकारी की लिखित परीक्षा की तिथि घोषित कर दी है। परीक्षा 27 व 28 फरवरी को आयोजित की जाएगी। आयोग के संयुक्त सचिव सह परीक्षा नियंत्रक अमरेंद्र कुमार ने बताया कि उम्मीदवारों की सूची आयोग के वेबसाइट पर जारी कर दी गई है। यदि किसी आयोग उम्मीदवार को किसी प्रकार का दावा करना है तो वह अपने साक्ष्य के साथ 20 फरवरी तक अपनी आपत्ति B P S C P A T Bihar at the rate N I C dot in पर ईमेल कर सकते हैं। बड़ी खबर, पटना एम्स में सोमवार से शुरू हो जाएगी ओपीडी सेवा। कोरोना के कारण नहीं हो रहा था ओपीडी में इलाज। जी हाँ, पटना एम्स में कोरोना काल में बंद ओपीडी सेवा सोमवार यानी आज से फिर शुरू हो जाएगी। फिलहाल एम्स में ओपीडी सेवा तो चल रही थी, लेकिन इसका लाभ एक दिन में केवल 20 लोगों को ही मिल रहा था। कोरोना संक्रमण के मद्देनजर एम्स में इलाज कराने के लिए एक दिन पूर्व टेलीफोन से रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता था। एक दिन में महज 20 मरीजों का ओपीडी में इलाज हो पाता था। एम्स ज़्यादातर संसाधनों का इस्तेमाल कोरोना के मरीजों के इलाज के लिए हो रहा था। अब कोरोना के मरीज घटने के बाद एम्स में सामान्य ओपीडी सेवा की शुरू की जा रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सुबह आठ से दोपहर दो बजे तक निबंधन होगा और शाम पाँच बजे तक निबंधन कराने वाले मरीजों को डॉक्टर देख सकेंगे।
और अब की बड़ी खबर, अब दुनिया के सबसे बड़े स्टेडियम में होगा भारत और इंग्लैंड के बीच घमासान, टिकटों की बुकिंग शुरू। जी हाँ, क्रिकेट के फैंस के लिए बड़ी खुशखबरी है। भारत और इंग्लैंड के बीच होने जा रहा तीसरा टेस्ट मैच दुनिया के सबसे बड़े स्टेडियम में आयोजित किया जाएगा। आपको बता दें कि अहमदाबाद के मोटेरा स्थित दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम में होने वाले तीसरे टेस्ट के लिए टिकटों की बुकिंग कल से शुरू हो गई है। आपको बता दें कि इंग्लैंड की टीम इस स्टेडियम में भारत के खिलाफ दो टेस्ट और पांच टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलेगी। वहीं कुल एक लाख दस हजार दर्शक के ही स्टेडियम में बैठने की क्षमता है। इसके अलावा गुलाबी गेंद का टेस्ट 24 फरवरी से शुरू होगा, जिसके लिए टिकटों की कीमत करीब 300 से हजार रुपये के बीच रखी गई है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि विश्व कैंसर दिवस किस तिथि को मनाया जाता है। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।